आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो फ्रेंड्स हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि अगर मेरा एक रिलेशन गिवन है किस तरह से एक्स वाई डिफाइंड है कि x is brother of y then relation is, ये अपने पास ऑप्शन है। Symmetric transitive की बात की गई है, ठीक है। चलो तो देखो Symmetric relation क्या होता है। Symmetric Symmetric relation ये होता है कि अगर मेरा ए कॉमा बी ये क्या है, रिलेशन में है, ठीक है, और हम किसी तरह से दिखा दें कि बी कॉमा ए भी क्या है, रिलेशन में है, इसका मतलब ए और बी में जो रिलेशन है ना वही सेम रिलेशन बी और ए में भी है, तो उसको हम बोलेंगे Symmetric relation. और transitive में क्या होता है, देखो transitive का मतलब ये होता है, यहाँ पर तीन लोगों की कंपेयर की जाती है, ठीक है। तो अगर मेरा ए और बी अपने रिलेशन में है, ठीक है, और हम बोल रहे हैं कि बी और सी भी क्या है, रिलेशन में है, ठीक है, ये दोनों हैं, तो अगर हम दिखा दें कि ए और सी भी क्या है, रिलेशन में है, ठीक है, तो ये कहलाएगी relation transitive. मतलब ए और बी में जो रिलेशन है और बी और सी में भी सेम रिलेशन है, वही रिलेशन ए और सी में भी आ जाए तो वो आएगा हमारा transitive, ठीक है। चलो तो अपना रिलेशन यहाँ पर क्या कैसे डिफाइंड है, यहाँ पर रिलेशन है एक्स कॉमा वाई और इसमें बोला गया है कि हमारा x is brother of y, ठीक है, तो लिख देते हैं, तो x is brother, x is brother of y, ठीक है। तो देखते हैं कि पहला Symmetric है कि नहीं। तो देखो अगर x is brother of y मतलब x y belongs to क्या कर रहा है, x y belong to relation है, ठीक है। अगर हम दिखा दें कि y x भी बिलोंग्स टू रिलेशन होगा, ठीक है, तो इसका मतलब Symmetric होगा, ठीक है। तो इसका अगर मैं रिलेशन का ये स्टेटमेंट लिखूं तो इसका मतलब होता है x is brother of y, और इसका अगर मैं लिखूं तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा y is brother of x, ठीक है। तो देखो x अगर y का भाई है, ठीक है, तो y और x का भाई हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहन भी हो सकती है, ठीक है, क्योंकि देखो x अगर भाई है इसका मतलब ये तो हमेशा मेल होगा, ठीक है, ये मेल है, लेकिन ये y पर हमें कंडीशन नहीं पता है ना कि ये मेल है कि फीमेल है, ठीक है। तो अगर ये मेल होता और ये फीमेल होता, ठीक है, तो कंडीशन अलग अलग होती। तो मेल है तो ठीक है, दोनों भाई भाई होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मेरा y फीमेल हो गया, ठीक है, तो y फीमेल है और ये x क्या है, मेल है, तो यहाँ पर ये बहन भाई का रिश्ता हो गया ना, इस वजह से हमारा ये Symmetric नहीं है रिलेशन, ठीक है। चलो तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन तो गलत है। Transitive का देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो transitive अगर मेरा होता है, इसका मतलब क्या कि देखो एक्स वाई, एक्स वाई की जगह मैं एक्स वाई ही चलो लिख देते हैं, एक्स वाई अगर मेरा रिलेशन में है, इसका मतलब x is brother, x is brother of y होगा, ठीक है। और अगर मैं बोलूँ कि वाई और जेड में भी सेम रिलेशन है, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि y is brother of Z, ठीक है। तो यहाँ पर दो बातें देखो, देखो क्लियर है कि पहली बात ये कि ये क्या है, मेल है, ठीक है, और ये वाई भी क्या है, मेल है, क्योंकि देखो वाई भी क्या है, ब्रदर है जेड का, ठीक है, तो ये दोनों मेल हैं। तो जेड पर कंडीशन नहीं है मेरा कि ये मेल है कि फीमेल है, ठीक है। तो हम दोनों देख लेते हैं कि ये सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं, अपना ये मेल और या फिर ये फीमेल हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें दिखाना पड़ेगा कि एक्स और जेड भी क्या है, रिलेशन में है, तभी जाके ये transitive होगा। तो एक्स और जेड रिलेशन में है, इसका मतलब X is, X is brother, X is brother of Z, ठीक है, ऐसा दिखाना है। ये देख, तो देखो यहाँ पर एक्स वाई का भाई है, ठीक है, और वाई जेड की, जेड का भाई है, ठीक है, और ये एक्स वाई दोनों क्या है, मेल है। तो यहाँ पर भी देखा जाए तो एक्स क्या है, अपना मेल है, ठीक है। तो अगर जेड का भाई वाई है, ठीक है, और ये वाई का भाई क्या है, एक्स है, तो ये एक्स वाई आपस में भाई भाई हुए ना, ठीक है। तो ये दोनों भाई भाई हैं, तो ये जेड भी इसको, ये मेल हो चाहे फीमेल हो, इन दोनों को भाई भाई इन तो बोलेगा, है कि नहीं। इसका मतलब X is brother of Z, ठीक है, सही बात है, मतलब ये रिलेशन में आ रहा है, ठीक है। तो इस वजह से हमारा transitive होगा, ठीक है। तो बी वाला ऑप्शन सही है, बोथ ऑफ दीज तो हो नहीं सकता, नन ऑफ दीज भी नहीं हो सकता, तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही है, ये बी वाला। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।